इंसान के जीवन में अक्सर ऐसा होता है जब वो अलग-अलग तरह की कई मुसीबतों में फस जाता है कई बार वो अपने आपको ऐसा फसा हुआ महसूस करता है जिसमें उसको कोई रास्ता नजर नहीं आता खेंतों मैं धर्म हुए और मैं ये अपना करतवे समझता हूँ कि मैं आपको कुछ उन तरीकों के बारे में बताऊँ जो आपकी परेशानियों को खत्म कर सके और मैं आपको तमाम परेशानियों को खत्म करने वाले कुछ खास मंत्रों के बारे में बताऊँगा लेकिन उससे पहले जाना अपना राशिफल मिश मित्रों से संबंधन बिगड़ सकते हैं आकस्मिक धनलाग का यूग है अपने पारिवारिक जीवन पर ध्यान देने की जरूरत है शुभरम सफेद भागे प्रतिशक पिछहतर ब्रेश कोई बड़ा आर्थिक लाब हो सकता है सिहत अच्छी बनी रहेगी अपनी वाणी पर ध्यान तर्ड़की शुभरम गुलावी भागे प्रतिशक प्रस्किश मेथू आपके जीवन में आने वाली समस्याएं हल होती जाएं कारवार के मामले में कोई जल्द बाजी न करें पाचन तंतर की ओर से तकलीफ हो सकती है शुभरम हरा भागे प्रतिशक सथा कारक देन भर आलासी से भरा रहेगा आपकी सेहत कमजोर रहेगी फिल्हाल महत्वपूर्ण ग्र्णा लेने से अपना बचाव करें शुभरम पीला भागे प्रतिशक पच्पत सेहत स्थान परिवर्दन के योग बन रहे है मान सम्मान और उपहार की प्राप्तियों परिवार में खुशाली आएगी शुभरम लाग भागे प्रतिशक सथा कान्या जीवन साथी से बाद विवाद हो सकता है करियर के लिए आपको काफी मेहनद करनी होगी अनावश्यक जिम्मेदार्या नाला शुभरम आस्मान भागे प्रतिशक साथ तुला आपका दिन सफरताओं से बढ़ा रहेगा धन सरलता से आता रहेगा सैयम और धैरे बनाए रखे शुभरम पिरोजी भागे प्रतिशक 81 विश्टिक मानसिक तनाव बढ़ रहेगा धन प्राप्ती में मेहनद अधिक करनी होगी पारिवारिक दाईप तो बढ़ेंगे शुभरम नारंगी भागे प्रतिशक 55 धन विवहा और प्रेम के मामने में सफलता मिलेगी कोई बढ़ा उपहार आपको मिल सकता है यात्रा करने में समस्या हो सकती है शुभरम सुनहर भागे प्रतिशक 50 मकर स्वास्ति की स्थिती बेतर होगी कर्ज की समस्या हल होगी फिलाल काम टालने से बच्चे शुभरम हरा भागे प्रतिशक 59 कोई सेहत में सुधार होगा आपकी समस्याएं धूर होगी आर्थिक पक्षम जबूत होगा शुभरम नेला भागे प्रतिशक 50 सेहत बिगड़ सकती है अपनी वानी को काबून रखे महत्वपून काम करने में सामधानी रखे शुभरम पीला भागे प्रतिशक 50 नौकरी में समस्या हो या फिर विवाह ना हो रहा हूँ कई बार कुछ परेशानीं से निकलने का रास्ता ही समझ में नहीं आता ऐसे में कुछ मंत्र ऐसे होते हैं जिनका जाब करना शांती तो देता ही है परेशानीं से भी मुक्त दिलाता है चलिए मैं आपको उन खास मंत्रों के बारे में बताता हूँ मंत्र क्या है मंत्रों का महत्व क्या है मंत्र कितने असरदार होते हैं ये कुछ वो सवाल है जिनके बारे में आप हम अक्सर सूचते हैं हमारे वेदों पुरानों में जो भाशा अपनाई गई है वो संस्कृत है और संस्कृत में लिखे गए कुछ शब्दों का आश्चर्य चकित कर देने वाला असर ही किनी शब्दों के जोड को मंत्र बनाता है आज हम आपको मंत्र जाप से मिलने वाले फाइदों के बारे में बताएंगे अचानक आने वाली मुसीबतों के लिए अलग-अलग मंत्र होते हैं आज हम आपको उन मंत्रों के बारे में भी बताएंगे नौकरी में परिशानी आ गई हो तो इसके लिए सर्वोत्तम मंत्र होगा ओम गंगन पतये नमहा तीन दिनों तक सुबह और शाम इस मंत्र का तीन या ग्यारह माला जाप करें मंत्र जाप रुद्राक्ष की माला से करें और भगवान गणेश को दूब अर्पित करें तीन दिनों के अंदर ही आपकी परिशानी दूर होने लगेगी नौकरी में आने वाली परिशानी को कैसे खत्म करना है और इसके लिए किस मंत्र का जाप करना है ये हमने आपको बताया नौकरी की परिशानी के बाद एक और आम परिशानी मनुश्य के जीवन में आती है और वो है वैवाहिक जीवन से जुड़ी हुई चलिए अब हम आपको वैवाहिक जीवन में अचानक आने वाली परिशानियों से बचने के लिए खास मंत्र बताते हैं विवाह होने में परिशानी हो तो इसके लिए सर्वोत्तम मंत्र होगा ओम रींग गौरिये नमहा तीन दिनों तक सुबह मादुर्गा के सामने इस मंत्र का ग्यारह माला जाप करें मंत्र जाप लाल चंदन की माला से करें और मा को लाल भूल अरपित करें इस मंत्र का जाप लाल वस्त्र धारन करके करें तो अदभुत परिणाम मिलेंगे वैवाहिक जीवन में परेशानी हो तो स्त्रियों के लिए सर्वोत्तम मंत्र होगा इस मंत्र का जाप 27 दिनों तक सुबह भगवान शिव के सामने करें मंत्र जाप रुद्राक्ष की माला से करें भगवान शिव को बेल पत्र अर्पित करें वैवाहिक समस्या अचानक ही आती है ऐसे में जोतिशी मानते हैं कि इन मंत्रों का जाप करने से परिशानिया खत्म हो जाएंगी जीवन में कर्ज लेना या देना धी एक परिशानी वाली बात है तो अगर लेन देन का कोई मसला भसा हो तो उसके लिए भी एक खास मंत्र होता है धन के लेन देन में परिशानी हो तो इसके लिए सर्वोत्तम मंत्र होगा ओं श्रींग श्रीय नमहा इस मंत्र का स्फटिक या मोती की माला से ग्यारह माला जाप कर ले देवी को गुलाबी कपड़े में अक्षक अर्पित करें, आपकी मुसीबत टल जाएगी लेंदेन के बाद कोड़ के चक्कर अगर आपको परिशान कर रहे हैं तो इस मुसीबत के लिए भी एक खास मंत्र होता है चलिए हम आपको उस मंत्र के बारे में भी बताते हैं इसके लिए सरवोत्तम मंत्र होगा ओम नमो भगवते आंजनेयाय महा बलाय स्वाहा इस मंत्र को परिशानी आने के साथ ही उसी दिन शाम से नौ माला जाप करना शुरू कर दीजिए ये मंत्र जाप हनुमान जी के सामने तुलसी की माला से करें आप की मुगदमे बाजी की परिशानी खत्म होने लगेगी जोतिशी कहते हैं कि इन खास परिशानीों के लिए खास मंत्रों का जाप काफी असरदार होता है इन मंत्रों के जाप से सकारात्मक शक्तियां सही दिशा में चलना शुरू करती है और आपको उससे लाब होता है जीवन में एक ऐसी घटना भी है जो अचानक होती है और वो है दुरघटना दुरघटनाओं से बचने के लिए भी एक फास मंत्र होता है उस मंत्र के बारे में हम आपको बताएंगे आप हमारे साथ जुड़े रहें जिन्दगी में आने वाली दुरघटना वो उक्षण होते है जो कब आएंगे ये किसी को नहीं पता होता लेकिन वो उक्षण ना है या उक्षणों से आप बचकर निकल जाने ये आप जरूर कर सकते हैं चलिए मैं आपको वो मंत्र बताता हूँ जिसके जाब से आप ऐसा कर पाएंगे सेहत की परेशानी हो या कोई रोग हो जाए या फिर आप किसी दुरघटना का शिकार हो जाए ये वो परेशानिया है जिसके बारे में ये कहना मुश्किल होता है कि वो कब आएंगी लेकिन उनसे बचने या फिर उनकी तीवरता को कम करने के लिए एक खास मंत्र होता है चलिए हम आपको वो मंत्र बताते हैं जिसके माध्यम से आप दुरघटना होने के बाद भी अपनी सिहत को बहतर कर सकते हैं इसके लिए सर्वोत्तम मंत्र होगा ओम लक्ष्मन प्राणदा त्रे नमहा जैसे ही ये समस्या हो हनुमान जी के समक्ष घी का एक अखंड दीपक जला दें इसके बाद तुलसी की माला से इस मंत्र का जाप करते रहें ये परेशानी खत्म होने लगेगी मंत्रों का असर कभी नजर आता है जब उनका उच्चारण सही हो और इश्वर से की गई प्रार्थना सच्ची हो सच्ची श्रद्धा और विश्वास रखने वाले इंसान की हर मनो कामना इश्वर जरूर पूरी करता है मंत्र वो तरीका है जिससे आप इश्वर तक अपनी पहुच बना सकते हैं बस आपको मंत्रों के उच्चारण ठीक से करना है और इश्वर के प्रती अपने विश्वास को जगाना है